आप देख रहे हैं India 24x7 live TV. Ram Mandir में पुजारी बनने के लिए 3000 लोगों ने किया अप्लाई। जी आपने सही सुना, 3000 लोगों का आवेदन। वैसे देखा जाए तो हैरानी की बात होनी नहीं चाहिए, क्योंकि श्री राम की भूमि है और रामलला कहलाते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम राम। इसीलिए कोई ऐसा ही मर्यादा के साथ सेवा करने वाला राम भक्त राम भक्त परम आवश्यक है, जिसे ज्ञात होना चाहिए कि कैसे मंदिर को संभालना है। और इसी के लिए इनमें से 200 उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है। ट्रस्ट के कोषाध्यक्ष गोविंद देव गिरी ने सोमवार को बताया कि 200 अभ्यर्थियों को उनकी योग्यता के आधार पर इंटरव्यू के लिए चुना गया है और उन्हें ट्रस्ट द्वारा इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है। इनके इंटरव्यू अयोध्या में विश्व हिंदू परिषद के मुख्यालय कारसेवकपुरम में हो रहा है। ट्रस्ट के मुताबिक वृंदावन के जयकांत मिश्रा और अयोध्या के दो महंत मिथिलेश नंदिनी शरण और सत्यनारायण दास का तीन सदस्यीय पैनल इनका इंटरव्यू ले रहा है। इन 200 उम्मीदवारों में से 20 का चयन किया जाएगा। चयनित उम्मीदवारों को छह महीने की ट्रेनिंग के बाद पुजारी के रूप में नियुक्त किया जाएगा और विभिन्न पदों पर तैनात किया जाएगा। ट्रस्ट के कोषाध्यक्ष गोविंद देव गिरी ने बताया कि जो लोग चयनित नहीं भी हुए हैं वे भी ट्रेनिंग में हिस्सा ले सकते हैं। इन्हें प्रमाण पत्र दिए जाएंगे। इन उम्मीदवारों को भविष्य में मौका दिया जा सकता है। उम्मीदवारों की ट्रेनिंग शीर्ष संतों द्वारा तैयार धार्मिक पाठ्यक्रम पर आधारित होगी। ट्रेनिंग के दौरान उम्मीदवारों को मुफ्त भोजन और आवास मिल, मिलेगा। इसके साथ ही दो हजार रुपए का भत्ता भी दिया जाएगा। इन्हीं सबके बीच सोशल मीडिया पर लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। एक ने तो ये तक कह दिया कि काश पुजारी का कोर्स कर लिया होता तो शायद आज आवेदन दे सकता। इसीलिए कहते हैं कि गांव बसा नहीं लुटेरे पहले आ गए। खैर बता दें कि इंटरव्यू के दौरान उम्मीदवारों से तमाम सवाल जवाब किए गए। इस दौरान संध्या वंदन क्या है, इसकी विधियां क्या है और इस पूजा के लिए मंत्र क्या है, भगवान राम की पूजा के लिए मंत्र क्या है, इसके लिए कर्म कांड क्या है, इस तरह के सवाल जवाब उम्मीदवारों से किए जा रहे हैं। अयोध्या में बन रहे राम मंदिर में पूजा पद्धति भी मौजूदा पद्धति से अलग होगी। ये इस पूजा के लिए खास अर्चक होंगे। राम जन्मभूमि परिसर में स्थित अस्थायी मंदिर में अभी तक पूजा पद्धति अयोध्या की अन्य मंदिरों की तरह समान तरीके से होती है। इसमें भगवान को भोग लगाना, नए वस्त्र धारण कराना और फिर समान रूप से पूजन और आरती शामिल है।
लेकिन 20 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद ये सब कुछ बदल जाएगा। प्राण प्रतिष्ठा के बाद रामानंदीय परंपरा के अनुसार ये किया जाएगा। मुख्य पुजारी, सहायक पुजारी और सेवादारों के लिए रामानंदीय पूजा पद्धति से रामलला की पूजा आराधना का विधान होगा। इनमें इन सभी के वस्त्र पहनने के तरीके समेत पूजा की कई चीजें निर्धारित होंगी। हनुमान चालीसा की तरह रामलला की स्तुति के लिए नई किताब होगी, जिसकी रचना हो चुकी है और उसे अंतिम रूप देने का काम हो रहा है। आपको बता दें कि 22 जनवरी 2024 को रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो जाएंगे, जिसमें देश भर के चार चार हजार संतों का स्वागत होगा। इसके साथ ही पार्किंग, भोजनालय तथा शौचालय की भी व्यवस्था होगी। बरसों के इंतजार के बाद राम भक्तों का इंतजार खत्म होगा। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में देश विदेश के चारों ओर से भक्त रामलला के दर्शन के लिए सम्मिलित होंगे। 22 जनवरी के ऐतिहासिक दिन पूरी अयोध्या भक्तिमय रहेगी। प्रभु श्री राम के जयकारों से पूरी अयोध्या गूंज उठेगी। बस अब इंतजार है तो सिर्फ उस ऐतिहासिक तथा मनमोहक दिन का।